4 bedroom house plan design. तो स्टार्ट करने से पहले हमें यहाँ पर कॉलम रेडी करना है। तो ये जो design है इसके लिए हमें जो नंबर ऑफ कॉलम चाहिए उसके बारे में भी हम बात करेंगे, क्योंकि देखिए एक घर बनाने के लिए कितना कॉलम आपको चाहिए और कॉलम का साइज कितना होना चाहिए बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट होता है बिल्डिंग का। और इसका फाउंडेशन के बारे में भी आपको इसको हम बात करेंगे यहाँ पर, क्योंकि फाउंडेशन भी बिल्डिंग का एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है। इसका जो डोर, विंडो एंड इसका जो आउटसाइड इनसाइड वॉल, ये भी एक इम्पॉर्टेंट पार्ट होता है। तो यहाँ पर जितना भी कॉलम हमने यहाँ पर ड्रॉ किया है, इस कॉलम का जो साइज है 10 बाई 10 का, 10 इंच बाई 10 इंच का, आप मिलीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो 250 बाई 250 एम एम का यहाँ पर कॉलम रहेगा। तो देखिए यहाँ पर नंबर ऑफ कॉलम यहाँ पर आपको जितना भी हमने यहाँ पर ऐड किया है सबका जो विड्थ और इसका ऊपर से जो लेंथ और ब्रेथ है इसका ऐसे ही आपको देखने को मिल जाएगा। इसका जो हाइट है हमने 9 फीट हाइट तक इसको अभी तक रखा है, ठीक है। तो आपका बिल्डिंग का जितना हाइट आएगा उसके हिसाब से आप इसको बड़ा कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है 7 फीट 6 इंच हाइट में हम इसका जितना भी वॉल है इसको हम ऐसा हाइट पर रखने का यहाँ पर कोशिश करेंगे, ऐसे रहेगा design. उसके बाद इधर, नेक्स्ट इधर, नेक्स्ट इधर, उसके बाद इधर, ओके। तो आउटसाइड और इनसाइड जो वॉल है, मैंने पहले भी आपके साथ इसके बारे में बात किया था। इम्पोर्टेंट पार्ट होता है बिल्डिंग का जो वॉल, कॉलम, बीम, फाउंडेशन सब कुछ यहाँ पर बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है एक बिल्डिंग बनाने के लिए। तो इसका भी मेजरमेंट हमने जो क्रिएट किया है, यहाँ पर जो विड्थ यहाँ पर रखा है 5 इंच का विड्थ है और डेप्थ यहाँ पर तो आप 7 फीट 6 इंच यहाँ पर जो हाइट है वो भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर 5 इंच वॉल रखने का यही एक, आ, सुविधा है आपको, जो आपका बिल्डिंग का अंदर जो रूम है और यहाँ पर जो बेडरूम, हर जो रूम है इसका साइज थोड़ा सा ज़्यादा मिलेगा आपको। अगर, अगर आपको ज़्यादा नहीं चाहिए तो आउटसाइड में आप 10 इंच का वॉल या 9 इंच का वॉल क्रिएट कर सकते हैं। ये डिपेंड करेगा आपके ऊपर, क्योंकि मैंने पहले भी कहा था सब कुछ डिपेंड करेगा आपके ऊपर।
तो आप चाहे तो इसको मॉडिफाई कर सकते हैं इस डिज़ाइन को। तो हमने मॉडिफाई करने से पहले जो चीज़ आएगा एक्चुअली जो 3D design में जो दिखाई देगा उसके बारे में यहाँ पर बात करेंगे। देखिए ऐसे रहेगा। तो हमें इसके अंदर विंडो भी चाहिए, डोर तो हमने इसके अंदर कर दिया है। विंडो के लिए यहाँ पर हमें जो हाइट चाहिए seven feet two point one metre, depth four feet six inch, one three five zero M M आपको डेप्थ यहाँ पर मिल जाएगा विंडो का, ठीक है। तो यहाँ पर जो G L to PL, ground level and plinth level हम यहाँ पर पूरा आपके साथ शेयर करेंगे। Ground level to plinth level जो इसका हाइट है 1 फीट 6 इंच हमने यहाँ पर ऐड किया है। आप चाहे तो आप 2 फीट या 600 हंड्रेड एम एम या उससे भी ज़्यादा 750 एम एम का आप यहाँ पर हाइट ऐड कर सकते हैं, ठीक है। ब्रिक जो है यहाँ पर ब्रिक जो वॉल है उसको भी आप चेंज कर सकते हैं, क्योंकि देखिए एक एक स्टेट में एक एक टाइप का ब्रिक आता है, ठीक है। तो ब्रिक का कभी भी 230 एम एम का भी ब्रिक है, 800 hundred M M sorry eight inch का ब्रिक, टेन इंच का बाई फाइव इंच का ब्रिक। तो एक एक स्टेट के ऊपर निर्भर आपको डिपेंड करेगा आपका जो ब्रिक साइज, उसके ऊपर आप आपका जो वॉल है उसको आप सेटिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो जहाँ पर आपको 8 इंच का ब्रिक मिलेगा तो आपको आउटसाइड में 8 इंच और इनसाइड में 8 से 9 इंच और इनसाइड में आपको फोर इंच का वॉल आप इस बिल्डिंग के अंदर क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए उसके बाद हम एक काम करेंगे, यहाँ पर जो आ, हमें यहाँ पर देखिए हमें जो यहाँ पर विंडो चाहिए हम यहाँ पर विंडो ऐसे क्रिएट करेंगे। तो विंडो क्रिएट करने के बाद हमें फाइनल जो डिज़ाइन है यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो हमें 4 बेडरूम के साथ डिज़ाइन जो यहाँ पर मिल रहा है इसके अंदर हम इसका डोर, विंडो और इसका वेंटिलेटर एरिया यहाँ पर क्रिएट करेंगे। तो उससे पहले हमें जो रेफरेंस लाइन यहाँ पर हमने क्रिएट किया था इसको हमें डिलीट करना पड़ेगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर हम डिलीट कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर हम ऐसे करके जो इसका विंडो है इसको हमें सेट करना है, ठीक है, ऐसे। तो देखिए ऐसे रहेगा। तो इसका भी जो लाइन है आपको ऐसे दिखाई देगा यहाँ पर, ओके, यहाँ पर भी ऐसे विंडो मिलेगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो विंडो था इसको हमने यहाँ पर से डिलीट कर दिया था। यहाँ पर seven feet two point one metre and depth four feet six inch one three five zero M M का यहाँ पर डेप्थ रहेगा, ऐसे रहेगा, ठीक है। सॉरी, इधर से ऐसे रहेगा।
तो इधर ऐसे रहेगा, ठीक है। तो इसे कंप्लीट करने के बाद हमें फाइनल जो design है, जो मेजरमेंट है, इस टाइप का design मिलेगा। तो चलिए हम इसके अंदर कुछ फर्नीचर और कलर ऐड करके आपके साथ शेयर करते हैं और स्टेयर को यहाँ पर ऐड करके आपके साथ शेयर करते हैं। करने के बाद हमें जो आउटपुट मिला है यहाँ पर, इसके बारे में हम बात करेंगे। जब हम घर के अंदर जाएंगे ऐसे स्टेप से, तो यहाँ पर हमें एक स्टेयर लेफ्ट साइड में दिखाई देगा। यहाँ पर दो सोफा सेट आपको ऐसे दिखने को मिल जाएगा। यहाँ पर एक डाइनिंग टेबल, देखिए यहाँ पर फ्रंट साइड में एक किचन, यहाँ पर कॉमन टॉयलेट सबके लिए, सभी जो बाहर से जो गेस्ट आएगा उसके लिए यहाँ पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेफ्ट साइड में आपको एक बेडरूम मिलेगा। देखिए बेडरूम के फ्रंट में यहाँ पर एक बैल्कनी आपको देखने को मिल जाएगा। बेडरूम के साथ सोफा सेट, यहाँ पर अटैच टॉयलेट, यहाँ पर सेकेंड जो बेडरूम है इसके साथ एक अटैच टॉयलेट, यहाँ पर कॉमन टॉयलेट, दो बेडरूम है यहाँ पर इसके लिए। यहाँ पर drawing कम डाइनिंग रूम है, यहाँ पर पूरा सा हॉल रूम है, यहाँ पर स्टेयर। आप चाहे तो इधर से जो, जो यहाँ पर जो पोजीशन है आप इसको ऐसे देखिए, इधर से इधर तक आप इसको डिलीट कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा, आपका एक अच्छा सा यहाँ पर जगह देखिए दिखने को मिल जाएगा। तो ऐसे हम नहीं करेंगे, यहाँ पर हम इधर से करेंगे। देखिए हम इधर से एक जगह इधर से देखिए आउट करेंगे इसे इतना तक, ओके। तो देखते हैं इसको क्या आउटपुट आएगा, ऐसे ऐसे आउटपुट आएगा देखिए, ओके। तो इसको आप ऐसे रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप चाहे तो ऐसे design कर सकते हैं यहाँ पर, तो आपको पूरा यहाँ पर ओपन एरिया मिल जाएगा। तो उसके बाद हमें इसका जो 2D drawing है आपके साथ शेयर करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर जो टू डी 3d है इसका डिटेल्स चाहिए, तो डिटेल्स हम आपके साथ शेयर करते हैं। करते हैं रूम का जो ना यहाँ पर जो जगह है इसको हम यहाँ पर सेटिंग करते हैं पहले, ठीक है। कहाँ पर कहाँ पर रूम आएगा, यहाँ पर एक बेडरूम देखिए, ओके। उसके बाद देखिए यहाँ पर एक बेडरूम, यहाँ पर एक बेडरूम, यहाँ पर एक बेडरूम, तो टोटल 4 बेडरूम है यहाँ पर, 1 2 3 4 बेडरूम। उसके बाद देखिए हम टॉयलेट ऐड करेंगे, फर्स्ट टॉयलेट इधर, सेकंड टॉयलेट इधर, थर्ड टॉयलेट एंड बाथ इधर, ओके। यहाँ पर बाथ भी रहेगा, toilet and bathroom and latrine सब एक साथ। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो किचन हमने यहाँ पर किचन सेट करेंगे, K I T C H E N kitchen. उसके बाद देखिए बारंदा वी आर, बारंदा जो है यहाँ पर हम सेट करेंगे। उसके बाद देखिए dining cum drawing, dining D I N I N G dining cum, okay drawing, D R A W I N G drawing, dining cum drawing यहाँ पर रहेगा पूरा जगह। उसके बाद देखिए S T A I R stair, स्टेयर के लिए यहाँ पर पूरा जगह हमें मिल जाएगा। तो ऐसे रहेगा सिंपल डिज़ाइन। अच्छा, ये जो मेजरमेंट है यहाँ पर कितना है मेजरमेंट, चलिए इसके बारे में बात करते हैं। 11 बाई यहाँ पर 12 फीट। नेक्स्ट जो यहाँ पर मेजरमेंट है देखिए 10 फीट और यहाँ पर 12 फीट। नेक्स्ट जो मेजरमेंट है थर्ड बेडरूम है यहाँ पर 10 feet 5 by 12 feet. Next जो यहाँ पर फोर्थ बेडरूम है देखिए 11 बाई 13 फीट 4, बहुत ही अच्छा से यहाँ पर मास्टर बेडरूम है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आर डबल एम आएगा, ठीक है। है यहाँ पर इसके साथ देखिए टॉयलेट और एक बारंदा आपको फ्रंट में देखने को मिले। तो यहाँ पर स्क्वायर बारंदा है, इसको हमने देखिए राउंड शेप का बालकनी किया है। तो ये डिपेंड करते हैं आपके ऊपर, आप चाहे तो इसको इस इस तरीके का ऐसे रख के आप घर बना सकते हैं। यहाँ पर कॉमन जो टॉयलेट एंड बाथ यहाँ पर eight feet by four feet six inch, देखिए यहाँ पर मेजरमेंट है। उसके बाद देखिए इधर से जो इधर तक मेजरमेंट आएगा तो इसके इसका डिटेल्स हम इधर से इधर तक करेंगे। देखिए ट्वेंटी फीट यहाँ पर ट्वेंटी फीट टेन इंच है और यहाँ पर जो रहेगा, ओके, इसको हमें डिलीट करना पड़ेगा। इसको भी हम मेजरमेंट यहाँ पर नहीं रखेंगे, हम यहाँ पर मेजरमेंट अलग से यहाँ पर रेडी करेंगे। इसके लिए जगह चाहिए, देखिए नाइन फीट, ओके। और इधर से जो मेजरमेंट है इधर तक हमें ट्वेंटी फीट टेन इंच। तो इधर तो एक, एक पोजीशन आपको मिल गया है। सेकंड जो है देखिए नाइन फीट फोर इंच, यहाँ पर देखिए नाइन फीट फोर इंच। उसके बाद और भी स्टेयर के लिए यहाँ पर जो जगह है नाइन फीट एट इंच। बाकी जो जगह यहाँ पर रहेगा इसके लिए हमें सेवन फीट एट इंच का जगह मिलेगा। उसके बाद देखिए इधर से इधर तक जो जगह है इसको हमें एटीन फीट नाइन इंच यहाँ पर, उसके बाद टेन फीट फोर इंच, उसके बाद एट फीट, ओके। यहाँ पर देखिए वरांदा फाइव फीट फाइव और यहाँ पर एट फीट। उसके बाद यहाँ पर जो टॉयलेट है फोर फीट सिक्स इंच यहाँ पर बाई सिक्स फीट। नेक्स्ट यहाँ पर फाइव फीट सेवन इंच और यहाँ पर four feet six inch. Total length कितना है thirty eight feet by thirty two feet. Total square feet thirty eight into thirty two, देखिए वन टू वन सिक्स। तो इधर जो जगह आपको माइनस हो जाएगा तो यहाँ पर 1200 स्क्वायर फीट के अंदर आपका डिजाइन आ जाएगा। तो यही था plan design, आपको पसंद आए तो लाइक और शेयर कर देना 3D के साथ। तो thank you watching this video.